हेलो एवरीवन, जय माता दी। आज का जो टॉपिक है वो हमारा स्नेक प्लांट के ऊपर है और आप सभी को पता है कि स्नेक प्लांट आउटडोर और इंडोर दोनों जगह पे बहुत आसानी से लग जाता है। और अगर आप इंडोर रख रहे हैं तो इसे हमें हमेशा ऐसी जगह पे रखना होता है जहाँ इसको हल्की सी धूप मिलती रहे, छाया मिलती रहे, बाहर की रोशनी मिलती रहे। और अगर आप आउटडोर रख रहे हैं तो एक से दो घंटे की इसको धूप में आप रख सकते हैं। और ये एक से बहुत सारे बन जाते हैं, डिवाइड हो जाते हैं एक से बहुत सारे, जैसे कि आप ये देख सकते हैं ये डिवाइड होके कितने सारे ही बन जाते हैं। तो ये सारे बन जाते हैं। और साथ ही साथ इसे आप पानी में इसकी कटिंग्स भी लगा सकते हैं, डायरेक्ट सोइल में भी इसे लगा सकते हैं, कोकोपीट परलाइट में भी लगा सकते हैं, जैसे मैंने कटिंग लगाई हुई है। तो आप इसे ऐसे दिखाती हूँ मैं आपको इसका रिजल्ट भी, ये देखिए इसमें आप रूट्स देख रहे हैं। इसको ग्रो होने में थोड़ा टाइम ज़्यादा लगता है, तो आपको ऐसा नहीं है कि आपने एक दिन पहले ही कटिंग लगाई और दो तीन दिन में आपको इसके रूट्स दिख जाएंगे। इसमें थोड़ा सा टाइम लगता है रूट्स आने के लिए। तो आप इसे मिट्टी में भी लगा सकते हैं और साथ ही साथ ऐसे कोकोपीट परलाइट में भी लगा सकते हैं और साथ ही साथ आप इसे पानी में भी ग्रो कर सकते हैं। बहुत आसानी से लगने वाला ये प्लांट है और इसको कटिंग्स को लगने में थोड़ा सा टाइम लगता है, बाकी ये डिवाइड होते रहते हैं टाइम टू टाइम। जैसे ही पुराना प्लांट होता है उस हिसाब से इसमें प्लांट्स बनते रहते हैं। आप सब जगह देख सकते हैं बहुत सारे ही मेरे प्लांट्स बने हुए हैं। ये देखिए ग्रो होते जा रहे हैं बहुत तरह के इसमें स्नेक प्लांट है। पर आज का जो टॉपिक में मैं ये बताऊंगी कि हमारे पास जो है ना स्पेस की कमी होती है। आप देख सकते हैं यहाँ पे आठ से नौ मेरे पास पॉट्स हैं और मुझे स्पेस की कमी हो रही है, तो हम इसे कैसे लगा सकते हैं एक ही पॉट में ये सारे प्लांट्स भी आ जाएं और अच्छे से चल भी जाएं। तो हम ऐसी क्यारी वाला पॉट तो हम ऐसे क्यारी वाला पॉट ले सकते हैं। हम क्या करेंगे, होल को हमें इसमें छोटे-छोटे होल हैं तो कवर करने की ज़रूरत नहीं है। हम मिट्टी को फिल करके जैसे सॉइल होनी चाहिए इसकी, इसकी सॉइल होनी चाहिए हमेशा भुरभुरी मिट्टी, जिसमें हमारी मिट्टी से ज़्यादा इसमें रेत की मात्रा होनी चाहिए। कंपोस्ट थोड़ी सी ही होनी चाहिए क्योंकि कंपोस्ट इसके ज़्यादा ज़रूरत नहीं होती। आप सिर्फ टेन परसेंट तक कंपोस्ट डाल सकते हैं और आप फोर्टी परसेंट तक कम से कम इसमें सैंड रखिए, फिफ्टी परसेंट तक गार्डन सॉइल रख दीजिए। ऐसी मिट्टी आप इसमें बना सकते हैं। और इसको फिल करने के बाद आप क्या कर सकते हैं, सारे जितने स्नेक प्लांट बड़े वाले हैं वो पीछे वाली साइड में लगा दीजिए और जो उससे छोटे हैं इधर लगा दीजिए और जो सबसे छोटे हैं वो आगे वाले स्पेस में। अगर आपके पास इससे भी बड़ा क्यारी वाला पोट है तो ये बहुत अच्छे से ये सारे ही आपके स्नेक प्लांट इसमें लग जाएंगे और बहुत ही सुंदर लगेंगे। आप सबको जैसे ट्रे गार्डन होता है ना तो बिल्कुल सेम वैसे ही लगेगा। और आप चाहे तो इसमें कलरफुल मतलब पत्थर रख सकते हैं, कुछ भी चीज़ रख सकते हैं। आपको जैसे भी डेकोरेशन करनी हो तो आप वो भी कर सकते हैं इसमें।
अगर आपके पास प्लास्टिक का पोट ऐसा या किसी पत्थर वाला जो होता है, सीमेंट का है, तो आप उसको भी यूज़ कर सकते हैं। और मैं आपको लगाने के बाद दिखाऊंगी कि ये कितना सुंदर लग रहा है। लगाने के बाद पीछे वाली साइड आपको बड़े वाले स्नेक प्लांट रखने हैं और आगे वाली साइड में उससे छोटे और सबसे छोटे आगे, और ये बहुत ज़्यादा सुंदर लगने वाला है। तो आप भी ऐसी जगह को बचा सकते हैं। अगर आपके पास भी जगह नहीं है, जगह की कमी है, तो आप ऐसे लगा सकते हैं एक ही पोट में सारे स्नेक प्लांट। और वैसे भी ये बढ़ते रहेंगे धीरे धीरे। जब आपको लगेगा कि इस पोट में पूरे फिल हो गए हैं, बहुत ज़्यादा ही हो गए हैं अब, तो आप ऐसी क्यारी वाला पोट एक और लेकर तो भी इसे डिवाइड करके उसमें लगा सकते हैं। तो इससे क्या होगा, एक ही पॉट में हमारे सारे प्लांट्स भी आ जाएंगे, जगह भी बचेगी और ऐसे पॉट्स को हमें संभालने के लिए भी ज़्यादा मेहनत की ज़रूरत नहीं होगी। नहीं तो आप सोचिए ये सारे पॉट्स को आपको कितना, आपको कभी पॉट को इधर रखना होता है, कभी इधर रखना होता है, तो छोटे पॉट में ये प्रॉब्लम होती है। तो आप ऐसा भी कर सकते हैं। अगर आपके पास स्पेस है तो ज़रूरत नहीं है, पर अगर आप कुछ क्रिएटिविटी करना चाहते हैं तो आप ऐसा कर सकते हैं। ये क्रिएटिविटी के लिए भी बहुत अच्छा है कि हमें कुछ चीज़ें सुंदर बनानी होती है तो हम ऐसा कुछ कर सकते हैं। आप ऐसा पोट ले सकते हैं वाइट कलर का, किसी भी कलर का, जैसे भी आपको लगाना हो, जैसे भी पोट आपके पास हो, पर ऐसा क्यारी वाले पोट में ये बहुत ज़्यादा सुंदर लगेंगे। अगर इसकी जगह पे आपका वाइट कलर का पोट भी होगा वो भी बहुत सुंदर लगेगा, क्योंकि ये ग्रीन कलर के प्लांट्स है, वाइट पोट में आपको पता ही है कितने सुंदर लगते हैं। पर आपके पास कोई सा भी हो तो ऐसा नहीं है कि दूसरे में सुंदर नहीं लगेगा, ये सब में ही बहुत सुंदर लगेंगे। मैं लगाने के बाद दिखाती हूँ कि मैंने कैसे लगाए और ये बहुत सारे हो चुके हैं, ये भी दिखाती हूँ। ये देखिए, ये देखिए बड़े वाले स्नेक प्लांट है, ये छोटे वाली ड्राफ्ट वैरायटी है, ये दूसरे वाले वेरीगेटेड वाले हैं और ये एक पतली वाली वैरायटी है, एक ये ऐसी वाली है येलो वाली जिसके साइड्स में ऐसे येलो येलो होता है। ये देखिए, ओवर वाटरिंग कभी नहीं करनी स्नेक प्लांट में, नहीं तो हमारे स्नेक प्लांट ख़राब होते हैं। तो इस चीज़ का हमेशा ध्यान रखना है, मिट्टी ड्राई हो तभी आपको पानी देना है। ओवर वाटरिंग कभी नहीं करनी, इस चीज़ का भी ध्यान रखना है। मैं लगाने के बाद आपको दिखाती हूँ ये कैसे लग रहे हैं। ये देखिए मैंने सारे स्नेक प्लांट्स को लगा दिए। सबसे पीछे हमारे सबसे बड़े वाले हैं और सबसे आगे सबसे छोटे वाले हैं। तो ये दो पोट में मेरे लगे हैं सारे के सारे स्नेक प्लांट, आप देख सकते हैं सबसे छोटे वाले आगे हैं। और जैसे लीव्स टूट जाती है तो उसको भी मैंने कटिंग्स को लगा दिया इसी में। तो थोड़ा थोड़ा इसमें स्पेस भी आपको दिख रहा होगा, ये अच्छे से ग्रो कर जाएंगे। तो आपको बस इतना सा ध्यान रखना होता है स्नेक प्लांट में कि थोड़ी बहुत छाया वाली जगह पर और रोशनी वाली जगह पर रखें। अगर आप इंडोर रख रहे हैं, अगर आउटडोर रख रहे हैं तो एक दो घंटे की इसको धूप मिल जाए तो भी इससे कोई प्रॉब्लम नहीं होती, पर आपको पूरे दिन वाली धूप वाली जगह में इसको नहीं रखना।
मिट्टी हमेशा ऐसी बनानी जिसमें पानी ज़्यादा देर तक रुका ना रहे। हमेशा भुरभुरी मिट्टी बनानी है। जब मिट्टी ड्राई हो तब आपको इसमें पानी और कम फर्टिलाइज़र देना है। स्नेक प्लांट को ज़्यादा ओवर फर्टिलाइज़र भी हो जाता है, हमारे प्लांट्स ख़राब होने लगते हैं। तो बस इतनी सी जानकारी थी, कैसे आपको मेरी वीडियो लगी, कैसे मेरी रिपोर्टिंग की ये वीडियो लगी, तो आप ज़रूर बताना कैसी जानकारी लगी, सब कुछ बताना आप ज़रूर इस कमेंट्स करके, और लाइक ज़रूर करें। अगर सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। तो मैं मिलती हूँ आपसे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए bye bye, thank you so much.